से कैसे नज़र हटाएंगे हम लोग।
शुक्रिया शुक्रिया। चलिए शुरू करें। तो आम्रपाली जी, ये press Conference रखी गई है doli saja ke rakhna की रिलीज के बारे में अनाउंस करने के लिए, बताने के लिए। आप कुछ ऐड करना चाहते हैं इस फिल्म के बारे में, अपने बारे में बताना चाहती हैं, किरदार के बारे में बताना चाहती हैं?
इस फिल्म का किरदार मुझे लगता है रजनीश जी ने जो मेरे लिए लिखा है वो स्पेशली मुझसे बहुत सारे बदले <laughs> निकालने के लिए लिखा है, क्योंकि इसमें मुझे bad singer, bad dancer, bad performer सब कुछ दिखा दिया है। But I am pretty sure वो साइड ऑडियंस को बहुत अच्छा लगेगा। और एक चंक है फिल्म में छोटा सा, जहाँ खेसारी जी मुझे डांस की ट्रेनिंग दे रहे हैं, और वो सब सीक्वेंस जब आप लोग फिल्म में देखेंगे तो बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को। तो मेरा किरदार कुछ ऐसा ही है, कुछ टेढ़ा मेढ़ा टाइप का है, जो स्क्रीन पर जब आएगा तो आप लोगों को देख के बहुत मज़ा आएगा।
किस तरह की पेयरिंग थी जिस doli saja ke rakhna में khesari lal yadav के साथ आम्रपाली जी?
खेसारी जी के साथ तो मैं जब भी शूट करती हूँ मुझे बहुत मज़ा आता है, क्योंकि ऑन स्क्रीन तो हम लोग हंसते ही रहते हैं सीन्स की वजह से, हमारे डायरेक्टर सर की वजह से, लेकिन ऑफ स्क्रीन किसी को एक्टर को हंसाने की क्षमता जो खेसारी जी में है वो और किसी में भी नहीं है। हम लोग पूरे टाइम सेट पे सिर्फ हंसते रहते थे कुछ ना कुछ बात करके, और या तो गाने सुनते रहते थे। मुझे इनके सारे गाने आने से पहले मालूम रहते हैं कि अभी ये आएगा, अभी ये आएगा, अभी ये आएगा।
ये आदमी नहीं है, जोक है।
नहीं गलत है, नहीं नहीं, हंसाते रहते हैं।
<laughs> मतलब ये हंसाते रहते हैं।
मैंने कभी उनको ऐसे सीरियस होते हुए नहीं देखा सेट पे, हमेशा अच्छा माहौल रखते हैं, सब लोग को बहुत कंफर्टेबल रखते हैं आसपास।
जी खेसारी जी, एक खास बात है कि आप सबके साथ इस तरह से इतना लाइट माहौल बना के रखते हैं, इस तरह से पेश आते हैं, बहुत डाउन टू अर्थ है, कैसे करते हैं ये सब?
उसके लिए हम 6 महीने तैयारी करते हैं।
6 महीना सोचते हैं कि झेलूंगा कैसे, तब डेट देते हैं हम लोग के लिए।
<laughs> ऐसा नहीं, किसी को अपना बनाने के लिए तैयारी की ज़रूरत नहीं होती है। और ज़िंदगी में अपने आप, अगर आप अपने आप को खुश रखते हैं तो मुझे लगता है कि आपके आसपास के हर सारा माहौल खुश रहता है। बी पॉजिटिव जो जिसको लोग बोलते हैं, आप अगर पॉजिटिव हैं तो दुनिया में हर आदमी आपको पॉजिटिव ही दिखेगा। अगर आप नेगेटिव में हैं तो मुझे लगता है हर आदमी आपको माइनस ही दिखेगा। तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अपने जीवन को किस दिशा में लेकर जाना चाहते हैं। और मुझे लगता है कि अगर हम सेट पे हैं तो हमारा परिवार तो वही होता है ना। हम मानने के अपने पिता के बेटा हैं, मानने के लिए हम अपने बीवी के पति हैं, मानने के लिए हम अपने बच्चों के पिता हैं। बट मुझे लगता है, सॉरी
बेटा बेटा तक ठीक था, मानने के लिए बीवी के पति, मतलब सेट पे किसके, मेरे पति थे क्या?
नहीं, अब मुझे जो परफॉर्म मैं घर पे करता हूँ वो परफॉर्म तो यहाँ भी करना पड़ता है ना मुझे।
फोन भी बजने लगा।
आप उसको डबल मीनिंग क्यों बना दिया मैडम?
नहीं नहीं, कुछ नहीं कुछ नहीं, सॉरी, यही बोल रही हूँ मैं, यही ऐसे ही हंसाते हैं वो, और फिर बोलते मैंने कुछ किया भी नहीं।
नहीं ठीक है,
देखिए
अच्छा देखिए, जो मैं घर पे परफॉर्म करता हूँ वही परफॉर्म तो यहाँ भी करता हूँ मैं। मान के चलिए कि क्या हुआ अब इसमें कौन सा गलत था?
सॉरी,
हम लोग शब्दों से ज्यादा भावनाओं को समझते हैं।
नहीं, मेरे कहने का मतलब कि जिस तरह हमारे बीबी से भी नोक झोंक होती है, प्यार मोहब्बत होता है, बच्चों के साथ जो होता है, वो सारी माहौल तो हम लोग को सेट पे मिलती ही मिलती है।
बच्चों के साथ, बीवी छोड़ बच्चों के साथ। हाँ,
तो वो सारी चीज़ें अगर हम नहीं, रुकिए ना महाराज,
अब मैं कहाँ हंसूं, मैं चुप हो गई हूँ।
बच्चों
<laughs> तो वो सारी चीज़ें हमें करनी पड़ती है इसलिए क्योंकि एक परिवार ही है हमारा। सिनेमा देखा जाए तो एक परिवार की तरह है। जैसे कि हमारे पिता के रोल में हमेशा रजनीश भैया जब भी हम लोगों ने काम किया तभी हमेशा समझाना कि नहीं ऐसे करो, ये करो, वो करो। और ये बेहतर सिनेमा बनाने में कामयाब इसलिए हो जाते हैं क्योंकि इनको एक्ट करना आता है। ये जो एक्टिंग करके हमें बताते हैं वो हमारे लिए बहुत ईजिली हो जाता है। तो हमने जब भी इनके साथ काम किया है तो हमें सपोर्ट एक इस तरह से मिलता है कि एक डायरेक्टर के साथ साथ एक एक्ट जो होता है, हमें कैसे बोलना चाहिए, हमें खड़ा कैसे होना है, ये सारी चीज़ें इनके अंदर वो गुण है। और ऐसा नहीं कि ये एक्टिंग बताते हैं, ये मुझे नेचुरल बोलते हैं कि बेटा नेचुरल हो, ये चीज़ें नेचुरल कर, ऐसे हमारे यहाँ खड़ा होते हैं। तो हम तो वही जी के हाँ ही, लेकिन कबो कबो आदमी अभी 15 साल से इधर है ना है, तो थोड़ा सा गांव से दूर है, तो कभी कभी बड़ा बवाला स्थिति में आ जाते हैं।
बड़ा बड़ा पवा जाता है थोड़ा।
तो वो सारी चीज़ें हैं। तो फैमिलियर आप अगर अपने आप को खुश रखना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि एक हीरो के हिसाब से मुझे लगता है कि आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आपकी पूरी यूनिट आपको लेकर सफ़र कर रही है। एक हीरो हीरोइन का जो रोल होता है पूरी फिल्म उसी पे टिकी रहती है। अगर हम ही माइनस जोन में चले जाएंगे तो हमें लगता है कि पूरा यूनिट माइनस जोन में जाएगा और हमारा काम बेहतर नहीं होगा। तो हम लोगों की कोशिश रहती है कि जब हम ही नहीं हंसेंगे तो हमारी यूनिट कैसे हंसेगी। तो बस थोड़ा सा
ये स्टारों का हंसने के, खुद के हंसने से ज़्यादा खेसारी जी की एक खासियत है जो बीइंग ए डायरेक्टर, और आम्रपाली जी भी इससे सहमत होंगे कि रात का जब 2 बज जाए, 3 बज जाए और सब कोई थका हुआ है, दिन सुबह 9 बजे की शिफ्ट से लोग काम कर रहे हैं, रात के 3 बजे 4 बजे जब सब नींद में मतलब माते हुए रहते हैं और बहुत थकान रहती है, उस समय जो ये जगाते हैं लोगों को, जो प्रेरित करते हैं, जो उस समय एनर्जी ये देते हैं सबको, और उसके बाद जो काम निकलवा लेने की क्षमता है इनके अंदर है। और खासियत ये भी है कि क्योंकि इनकी जो जहाँ से आए हैं वो बहुत नीचे से आए हैं और बहुत संघर्ष करके आए हैं, तो जानते हैं कि जो यूनिट के बाकी लोग आज की तारीख में संघर्ष कर रहे हैं उनसे और इनके बीच में एक बहुत बड़ा गैप है। वो जो टेक्नीशियंस और जो बाकी जो काम करने वाले लोग हैं और एक सुपरस्टार, उसके बीच का गैप ना हो, इसके लिए उस गैप को भरने के लिए उन लोगों को प्रेरित करते रहते हैं, ऐसा एहसास दिलाते हैं कि मैं आपके बीच का हूं, और वो लोग एंजॉय करते हैं उस चीज़ को और मोटिवेट होकर के और एनर्जी के साथ काम करते हैं, जो मुझे लगता है।
एंड हाँ, and the best thing about Khesari ji is कि उनको अपने यूनिट के हर एक बंदे का नाम पता है।
नाम पता है।
उनको लाइट वालों का नाम पता है, उनको स्पॉट वालों का नाम पता है, उनको सेटिंग वालों को, वो सबको नाम से एड्रेस करते हैं, नाम से बुला बुला के बातें करते हैं। और हर कोई ऐसा सोचता है कि मेरी पिक्चर बन रही है, मैं ही प्रोड्यूसर हूँ, ये मेरा ही हीरो है, तो उस वजह से।
वो हर आदमी भैया ही इनको बोलता है, तो वो अच्छा लगता है।
हाँ।
और यही शायद वजह है कि इनकी फिल्मों में वो रस देखने को आपको मिलता है, चाहे कोई भी बनाए, लेकिन वो एक आत्मीयता और एक जो रस जो होता है, जो ठेठपना और भोजपुरीपना होती है। और हम लोगों ने doli saja ke rakhna में, तो मैं चूँकि फिल्म की मिक्सिंग वगैरह करके देख चुका हूँ, तो फर्स्ट हाफ जो फिल्म गुजरती है वो तो ऐसी हालत हो जाती है कि हंसते हंसते आदमी के पेट
मैं डबिंग नहीं कर रही कम्प्लीटली। मैं डबिंग जब मैं डबिंग करने गया था तो सच पूछिए पहला ऐसा सिनेमा होगा, पहला नहीं है ऐसे तो उनके साथ करने पर तो सारी चीज़ें होती है, बहुत सारी फिल्मों में ऐसा हुआ है मेरे साथ, लेकिन इस सिनेमा में मैं डबिंग नहीं कर पा रहा था कम्प्लीटली। मुझे लगा कि मैं क्या करूँ यार, मैं क्या किया हूँ इसमें। मैंने होता क्या है ना कि यार जो नहीं बोलना है वो भी बोला हूँ और कितना बोला हूँ होता है ना। तो मैं डबिंग, मुझे लगता था कि हर एक सीन के बाद जो हमारा का कॉम्बिनेशन चल रहा था कॉमेडी पार्ट, तो हर एक सीन के बाद मुझे 10 मिनट रेस्ट चाहिए था, क्योंकि दूसरा सीन करने के लिए फिर
नहीं, इनका वही सेम हालत इनका भी हुआ।
ओह गॉड,
ये पहले दिन इन्होंने डबिंग नहीं किया, पहले दिन सिर्फ हंसी और उसके बाद बोले अब हम नहीं कर पाऊंगी।
हंसते हंसते रो दी, इतना हंसी।
तो वो सारी चीज़ें इस सिनेमा के साथ हुई। क्योंकि देखिए होता क्या ना, हर आदमी अपने जीवन में फ्रस्ट्रेटेड है, देखा जाए तो कोई अपने घर से फ्रस्ट्रेटेड है, तो कोई रोजगार बेरोजगार, तो कोई नेता, तो कोई मदारी, तो कोई ये बन गया, तो कोई वो बन गया, तो कभी ये प्रॉब्लम कभी वो।
कोई बीवी कोई बच्चा।
तो प्रॉब्लम के साथ अगर हम सिनेमा को भी प्रॉब्लम में ही डाल दें तो फिर कोई मतलब नहीं बनता। हमारी सिनेमा जो होती है इंटरटेन के लिए, इंटरटेन के साथ एक मैसेज इंसान को देना है कि हम हंसते हंसते कुछ ऐसी चीज़ें देख ले कि हम जीवन में हमें उसे फॉलो भी करना है कि नहीं यार ये हमें लगता है कि वो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू गलत है, बट वहाँ से वो सही है। क्योंकि मीरा रोड से यहाँ आने का रास्ता सिर्फ ये हाईवे नहीं है, हाईवे हो सकता है जरिया, लेकिन इसके साथ कई सारे रास्ते भी कटे हैं। तो हम एक ही पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, इसलिए चीज़ें गलत नज़र आती है। उसका कई सारे पॉइंट ऑफ व्यू है, कई सारे मैप हैं जो अगर हम उसके बारे में भी सोचें तो हमें यहाँ आने के लिए रास्ता मिल सकता है। बट हम जानते एक हैं, सोचते एक हैं, इसलिए चीज़ें खराब होती है। और सिनेमा एक माध्यम है किसी को समझाने का कि मनोरंजन के साथ अगर हम मनोरंजन नहीं देंगे, खाली मैसेजें दे देंगे तो शायद सिनेमा नहीं चलेगा।
खाली मैसेज, बोर हो जाएंगे सब।
कि भाई इतना मैसेज, कितना मैसेज डालेगा।
थिएटर से निकल के बोलेंगे व्हाट्सएप कर दो मेरे को मैसेज।
ज्ञान
तो इसलिए कब आपको एक मनोरंजन के साथ साथ अगर हम कुछ चीज़ को रखते हैं तो मुझे लगता है कि वो ज़्यादा घर करता है।
सही।
बेटा पैदा होता है, खुशी होती है, 5 दिन बाद मरता है तो ज़्यादा दुख होता है। तो एक खुशी के साथ एक गम होता है कि नहीं यार अगर हम ये कर दिए होते तो वो चीज़ गलत नहीं होती, या हम इसको पहले से तो समझाने का तरीका अगर आपके डायरेक्टर को आता है तो मुझे लगता है कि एक सिनेमा बेहतर बन सकती है। और हमारे डायरेक्टर साहब ने इसमें बेहतर तरीके से रिश्तों से लेकर और मुझे लगता है गाने तक, इसका एक भी गाना आपको फ्लॉप नज़र नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है, ये मैं जानता हूँ।
गाने अच्छे।
क्योंकि हर गाने पे हम लोग सिर्फ यही नहीं, हम ये दीदी, ये लगातार गाने आ रहे हैं, मैं इनको सुनाते, मैं 11-12 बजे रात को सोई है बेचारी, छोड़िए ना एगो गाना आया है <laughs> कि देखिए ना कैसा लग रहा है। तो कहीं ना कहीं सबका इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा था। और सीन के साथ भी विदाउट डिस्कशन, इनके अंदर एक चीज़ है कि कोई भी सीन ये करती हैं तो विदाउट डिस्कशन नहीं करती, और ये ऐसा किया जाएगा तो अच्छा लगेगा, तो ये सिनेमा जीती हैं। तो इनके साथ एक्टिंग करना बहुत आसान हो जाता है, क्योंकि अब कभी कभी तो ऐसा हमको होता है कि हम कहना कुछ चाहते हैं और सामने वाला कह कुछ और रहा है, तो वहाँ फंसता है। लेकिन आम्रपाली जी के साथ अक्सर ऐसा, जब भी मैंने, मुझे लगता है कि मैंने 3 फिल्में की ना, 4,
नहीं, दो, बस दो।
एक में गाना किया था,
हाँ।
दो फिल्म।
एक में गाना किया था, हाँ, तो 2 फिल्मों में, और दोनों फिल्मों में हम लोगों ने मस्त काम किया, क्योंकि मुझे इनके साथ मज़ा आता है, क्योंकि सामने वाला इनसे डरता बहुत हूँ, कि इनकी एक्टिंग से भी मैं डरता हूँ।
नहीं, आम्रपाली जी की मतलब जो एक्टिंग का स्किल है इनका, जो एक्टिंग इनको आता है, आजकल बहुत से बच्चे, लड़के लड़कियां सब कोशिश करते रहते हैं कि हम एक्टिंग के लिए हम लोग को अप्रोच करते रहता है लोग, उन लोगों को देखना चाहिए कि ये लोग क्या करते हैं।
ना झूठ है।
और भोजपुरी सिनेमा में अगर आप किसी टाइप का कैसा भी बेहतर से बेहतर सिनेमा अगर सोचें कि कुछ ऐसा बने या वैसा बने, तो अगर amrpali dubey हैं तो आप सोच सकते हैं कि वो किरदार आप कर सकती हैं। और मैंने इसी कड़ी में कुछ सोचा भी है और इसीलिए सोचा है कि amrpali dubey, क्योंकि वो कुछ किरदार ऐसे होते हैं जो बियॉन्ड लिमिट होते हैं कि ये क्या कोई कर पाएगा। तो आप हैं इस इंडस्ट्री में, इस फिलहाल दौर में, तो बेहतर से बेहतर जो कुछ भी किसी फीमेल आर्टिस्ट के लिए सोचना होगा वो सोचा जा सकता है। बहुत बहुत ही बेहतर एक्ट्रेस हैं।
Thank you.
एक्चुअली अगर रोड आपका अच्छा है ना तो आप ट्रैक्टर को भी 60 के स्पीड में दौड़ा सकते हैं।
सही बात।
तो सबसे बड़ी चीज़ कि ये एक रोड है
और खासकर हम लोगों ने वहाँ पे जो एंजॉय सबसे ज़्यादा किया, हमारे प्रोड्यूसर साहब ने जो जिस तरीके का हम लोग को जिस तरीके रखे थे, या वो गोरखपुर के वो
क्या नहीं, बिल्कुल सही।
खैर गोरखपुर में अपने आप अच्छी वाइब्स तो आती है।
लोग जिन लोगों ने सपोर्ट किया था, हाँ, जो सपोर्ट किया हम लोगों ने, जिनके घर में हम लोगों ने शूट किया, उन लोगों ने इतना बेहतर तरीके से अपना घर, इतना,
वो तो वहाँ तो समझिए कि वो लगता ही नहीं कि हम लोग का अपने गांव में नहीं है, लगता है कि वो हमारा ही घर है वो।
हाँ, हमारा गांव है वो
हमारा ही घर है, मेरा घर है गोरखपुर, इसलिए
हाँ,
गोरखपुर, हाँ हाँ, तो
अपने को अपना घर जैसा लग रहा था।
आपके घर की वजह से ना।
हाँ। <laughs>
कितने बार गई हैं आप अपने घर?
वो सब यहाँ नहीं, बाद में पूछना।
<laughs>
तो वहाँ काफ़ी हम लोग को, और ख़ासकर खेसारी जी ने हम लोग को काफ़ी जो वो मटन और लिट्टी वगैरह जो खिलाया था इन्होंने, फिश, क्योंकि खाने के बहुत शौकीन हैं और शूटिंग के दौरान ये हर तरीके का खाना वहाँ पे जो बेहतर होता है वो मंगवाते हैं।
आहा हा, फिश फिश फिश, ओहो,
बेहतर खाना तो मैं नहीं मंगवाता, मैं लिट्टी चोखा बनवाता हूँ
वो ही मतलब टेस्टी
नहीं नहीं, वो हांडी
और
वाला,
हांडी,
वो टेस्टी घर वाला,
बेसिक वाला नहीं, हाँ घर वाला।
अरे हांडी हांडी मटन जो मंगवाए थे वो, हाँ वो तो और क्या बेहतर में क्या खिलाओगे और
घर की चीज़ है। हाँ, हांडी मटन तो वहाँ पे मैंने आपके जीवन में खाना हांडी मटन अच्छा है,
नहीं, वहाँ का जो टेस्ट था
बर्गर से तो अच्छा, बर्गर पिज्जा
बर्गर से अच्छा है,
बर्गर पिज्जा
से तो बहुत अच्छा है।
हाँ उससे बेहतर है।
से तो अच्छा है वहाँ का जो था।
हाँ।
और उसका पेमेंट हमने नहीं दिया, इन लोगों ने दिया, नाम मेरा हुआ।
हाँ। <laughs> लेकिन मंगवाया था उसको, वो हम लोग ने इंचार्ज किया।
हाँ, मंगवाया मैं था। तो बस एक बेहतरीन फिल्म बनी है। मैं सारे ऑडियंस से यही प्रार्थना करता हूँ कि आप लोग अगर बेहतरीन सिनेमा को अगर अपना प्यार और आशीर्वाद देंगे तो हमारी कोशिश हर दिन यही रहेगी कि हम बेहतर सिनेमा ही करें और बेहतर कहानियों के पीछे ही हमारा जीवन चलता रहे और उस कहानी के बदौलत हम कुछ समाज को दे सकें, समाज का मनोरंजन भी करा सकें और समाज को कुछ संदेश दे सकें। तो प्लीज़ मैं सबसे रिक्वेस्ट यही करूंगा, आप के हमारे पत्रकार महोदय और मीडिया के तरफ से मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप लोग doli saja ke rakhna 2 सितंबर को हर पूरे ऑल ओवर इंडिया रिलीज़ हो रही है, जहाँ जहाँ हमारा भोजपुरी सिनेमा लगता है। तो आप प्लीज़ जाइए और अपना प्यार और आशीर्वाद दीजिए। हमारे फिल्म के डिस्ट्रीब्यूटर निशांत उज्ज्वल जी हैं, जो कि बहुत अच्छा से सिनेमा रिलीज़ करते हैं। तो हमारी शुभकामना उस भाई के साथ भी है, अमरपाली जी के साथ हैं, रजनीश भैया के साथ हैं, हमारे रोशन जी के साथ हैं, दीदी के साथ हैं। और इस सिनेमा से जितने हुए जुड़े हुए, चाहे वो लोकेशन वाले लोग हों या होटल वाले लोग हों, कैमरामैन हमारे प्रिंस भाई से लेकर जितने डांस मास्टर से लेकर म्यूजिक डायरेक्टर से लेकर यानी एवरीथिंग जितने लोग हैं, सबको दिल से धन्यवाद कि आप लोगों ने एक अच्छी बेहतरीन सिनेमा का निर्माण किया और आज पूरी दुनिया के सामने उसको दिखाया जाएगा। तो प्लीज़ आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि एक बहुत अच्छी सिनेमा बनी है। मुझे लगता है कि इधर 2-3 साल में इतना ज़्यादा ट्रेलर का रिव्यू किसी को नहीं मिला जो कि इस चीज़ों को मैं इस सिनेमा को मिला। तो जिस तरह ट्रेलर का रिस्पॉन्स आप लोगों ने दिया था, उसी तरह मैं चाहूँगा कि हॉल में जाकर और अपना प्यार इतना बरसाइए, इतना बरसाइए कि लोग मजबूर हो जाएं बेहतर सिनेमा करने पे, क्योंकि एक
बिल्कुल,
क्या बात है, वेरी नाइस।
बेहतर सिनेमा बहुत कम बनती है।
मेकर्स भी मजबूर हो जाए रोशन जी शर्मिला जी जैसी लागत लगाने में और इतनी महंगी फिल्म बनाने के लिए मजबूर हो जाए, because हम लोग भी मिस कर रहे हैं कुछ समय से ऐसी मेकिंग जो रोशन सर और शर्मिला मैम ने की है इस फिल्म में।
हाँ, फटाक से कर लेते हैं जल्दी से इन लोग।
हाँ जल्दी से कर लेते हैं एक दो पिक्चर और, है ना।
हाँ, मैं चाहूँ कुछ
इनके पास तो जल्दी भी अगर बोलेंगे तो 2-2.5 साल बाद टाइम मिलेगा।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
अच्छा ठीक,
कहानी अच्छी होती है तो मुझे मेरे लिए टाइम है।
तो जल्दी मिल जाता है।
मैं कहानी पे काम करता हूँ। मैं कॉन्सेप्ट अगर बेहतर होता है तो हमने कभी ये नहीं कहा कि नहीं उनका डेट है उनका डेट है।
सही बात है,
जिसका बेहतर कॉन्सेप्ट होता है मैं उसके साथ निकल जाता हूँ, पहले प्रायोरिटी उन्हीं को देता हूँ मैं।
पहले उनको प्रायोरिटाइज,
अच्छा बोला ना अंग्रेजी।
एकदम एक नंबर।
तो इसीलिए आप लोग बेहतर कहानी लेकर आइए। मैं सारे लोगों से यही बोलता हूँ कि आप बेहतर कहानी लेकर आइए ताकि मैं मजबूर हो जाऊं उसको करने पे।
वाह,
ये मत सोचिए कि खेसारी के पास डेट है कि नहीं है। आप बेहतर कहानी लेके आइएगा, क्योंकि हमें बेहतर कहानी की ज़रूरत है और आपको भी बेहतर एक्टर की ज़रूरत है। तो मुझे लगता है कि अगर हम सब दोनों मिल के, सारे लोग मिल के बेहतर चीज़ों पे काम करेंगे तो हमारा भोजपुरी अब इसलिए बेहतर होगा और हमारा समाज बढ़ेगा, हमारी भोजपुरी बढ़ेगी।
2 साल 2.5 साल जो वेटिंग पीरियड है khesari lal yadav को एज ए हीरो लेने के लिए फिल्म में, लगता है khesari lal yadav चूजी बहुत ज़्यादा हो गए हैं, सेलेक्टिव हो गए हैं।
मैं 6 महीने बाद भी काम करूँ तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं गायकी करते रहता हूँ तो पैसे कमाते रहता हूँ। लेकिन अब बहुत कर लिया है ना, तो अब मुझे लगता है कि बेहतर चीज़ अगर हम करेंगे तो शायद हमारा समाज बढ़ेगा, हमारी भोजपुरी बढ़ेगी। इसीलिए मैं सिनेमा कम कर दिया हूँ। ऐसा नहीं कि मेरे पास सिनेमा की कमी है। जैसे इन्होंने बोला, इन्होंने राइट बोला कि अगर मैं डेट ना दूँ तो मुझे 3 साल बाद डेट आएगा, बट मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। मैं 2 महीने बाद सिनेमा करूँगा, मैं 4 महीने बाद सिनेमा करूँगा, लेकिन मैं कोशिश करूँगा। अब जो लोग नहीं मानते हैं कि नहीं भैया मेरे को डेट दीजिए, आपने पैसा लिया है, तो मैं कहता हूँ कि चल भैया तुमको पर नहीं हुई है तो हमको काहे के लिए पड़ी है। तो जो जिद करते हैं कि नहीं मुझे करना ही है, बेहतर सिनेमा मेरा है मेरे उसके अगर पॉइंट ऑफ व्यू से बेहतर है तो मैं उसकी जिद भी तो नहीं कर सकता। तो जैसे जगह जाके मेरी बुराई करेगा यार मेरे को डेट नहीं देता है कि सारी पैसा ले लिया है, खा के बैठा है, मेरा डेट नहीं देता।
पैसा खा के बैठ गए हैं हीरो, ये हीरो हीरोइन लोग पैसा खा के बैठ गए हैं, ऐसा भी।
लेकिन उनको जब बेहतर, तो कभी कभी होता क्या है कि 10 फिल्में करता है आदमी तो उसमें से 4-5 फिल्में उनके लिए कर देता है जिनको लगता है कि हम गलत करने, उनको डेट नहीं दे रहे हैं। लेकिन मुझे अब लगता है कि बहुत हो गया, अब बेहतर सिनेमा करके। और जिस तरह साउथ इंडस्ट्री बताइए छोटी सी, हमसे बहुत आबादी कम है उनका, लेकिन आज उन लोगों ने बेहतर काम करने की कोशिश की तो आज मुझे लगता है कि पूरे हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा आज तेलुगु मूवी देखा जा रहा है और वहाँ के स्टार भी को भी सब लोग प्यार कर रहे हैं। तो हमारी भी ऑडियंस बहुत है, बशर्ते हमें बेहतर सिनेमा पे काम करना चाहिए। और मैं ऑडियंस से भी कहना चाहता हूँ कि जब बेहतर सिनेमा आए तो आप लोग भर भर के प्यार दीजिए। अगर खेसारी की भी अच्छी फिल्म नहीं है तो प्लीज़ आप मत जाइए। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप अगर खेसारी की फिल्म अच्छी नहीं है तो आप प्लीज़ हॉल तक मत जाइए, चाहे मैं कितना भी रिक्वेस्ट करूँ। मेरा बेटा लंगड़ा है तो मैं तारीफ तो करूँगा, बट आप मत जाइए। लेकिन अगर बेहतर सिनेमा होता है, इसीलिए मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि एक बहुत बेहतर सिनेमा है, तो आप कोशिश करिए कि एक बेहतर सिनेमा को भर भर के अगर प्यार आप देंगे तो हर आदमी बेहतर सिनेमा बनाने की कोशिश करेगा। देखिए यहाँ पेट चलाने के हर आदमी काम करता है, लेकिन हम लोग कोशिश अब ये कर रहे हैं कि नहीं, पेट बहुत हो गया, भर गया पेट, अब हम बेहतर काम करें ताकि हमारी भोजपुरी बेहतर तरीके से प्रेजेंट हो और बेहतर तरीके से दुनिया इसको प्यार करे।
रोशन जी, एक सवाल है, बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि क्या फिल्म को भोजपुरी के साथ साथ किसी दूसरी भाषा में, किसी दूसरी लैंग्वेज में रिलीज नहीं किया जा सकता है? क्या इसके टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं?
टेक्निकल एस्पेक्ट यहाँ क्या बोलेंगे, क्योंकि हमारा लैंग्वेज भोजपुरी और हम लोग भोजपुरी को फोकस करके फिल्म बना रहे होते हैं और हर स्टेट की अपनी एक कल्चर है, तो उस कल्चर में हमारे कल्चर की फिल्में ले जाके हम डब करके चलाएंगे तो मुझे लगता है कि उस स्टेट में लोग एक्सेप्ट करेंगे उसको।
हिंदी के बारे में अगर बात करें तो।
क्या रहेगा उसमें, क्या बोलना, मतलब हिंदी।
हाँ, I think कि भोजपुरी के साथ जो सबसे अच्छी